सब्सक्राइब करें हमारा चैनल JB STUDY POINT और उसके पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना बिल्कुल भी न भूलें, जिससे कि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel JB STUDY POINT में। दोस्तों, UGC NET PAPER 1 की ये ONLINE CLASS फर्स्ट है। वैसे तो हमने 60 वीडियो MOCK TEST की बना दी हैं, ठीक है, और ये हम आज थ्योरेटिकल की जो ONLINE CLASS है आज हम फर्स्ट हैं। दोस्तों, इसमें इस वीडियो में आपको ऐसे नोट्स हैं जिनको पढ़कर आपका जो JRF है वो पीछे भागेगा, मैं ऐसा करता हूँ। और इस क्लास की आपको पीडीएफ भी दी जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़, अ, कमेंट कर देना कि हमको पीडीएफ चाहिए, तो हम पीडीएफ आपको ज़रूर देंगे, बिल्कुल मुफ्त देंगे, कोई पैसा इसका नहीं लिया जाएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं दोस्तों। थ्योरेटिकल है, ठीक है, समझने की कोशिश करना, ध्यान से समझना। कुछ छोटी वीडियो है, पहली क्लास है, छोटी वीडियो है, क्योंकि जो पेपर फर्स्ट है उसकी जो लैंग्वेज होती है वो कुछ हार्ड होती है, समझ में कम आती है। मैं आशा करता हूं कि आपको ये जो लैंग्वेज है थोड़ी समझ में आएगी। तो शुरू करते हैं दोस्तों। आज का जो टॉपिक है हमारा, अ, जो पहली क्लास है, हम शुरू कर रहे हैं अनुसंधान से, ठीक है। अनुसंधान का अर्थ, विशेषताएं और प्रकार, आज का ये टॉपिक है हमारा। तो शुरू करते हैं। मानव प्रगति में अनुसंधान का सर्वाधिक महत्व रहा है, ठीक है। मानव के जो विकास हुआ है उसमें अनुसंधान यानी कि रिसर्च का सर्वाधिक महत्व रहा है। मानव के समक्ष प्रकृति और समय निरंतर चुनौतियां प्रस्तुत करते रहे हैं। उन्हें दूर करने के लिए मानव तर्क एवं प्रयोग के द्वारा अनुसंधान कर प्रगति के पथ पर अग्रसर हुआ है, ठीक है। अब देखेंगे अनुसंधान का अर्थ यानी कि मीनिंग ऑफ रिसर्च। कुछ जो अनुसंधानकार हैं उनके द्वारा, जैसे जेम्स ड्रेबर के अनुसार कहा गया है, किसी क्षेत्र में ज्ञान अथवा सत्यापन हेतु की जाने वाली क्रमबद्ध खोज की कोई अनुसंधान कहते हैं। दोस्तों, ये जो, आ, कुछ जो इतिहासकार हैं या इनको कह सकते हैं रिसर्चर्स, तो इन्होंने कुछ अपनी, अ, परिभाषा दी हैं, ये भी एग्जाम में आ चुकी हैं कई बार, ठीक है। इनको भी आप देख लेना, नोट्स बना रहे हो तो ज़रूर इनको नोट डाउन करना, ठीक है।
रेडमैन व अन्य के अनुसार अनुसंधान नवीन ज्ञान प्राप्त करने हेतु एक व्यवस्थित प्रयास है। ठीक है, कोई नया ज्ञान अगर हमें प्राप्त करना है, ठीक है, जिसका हमें कुछ पता नहीं है, उसको हम खोज रहे हैं, ठीक है, क्योंकि वो नया ज्ञान है, यानी कि जो अनुसंधान होता है वो ज्ञात से अज्ञात की ओर होता है। ठीक है, यानी कि हम कुछ नया शुरू कर रहे हैं, हमें ये पता नहीं है वो काम बनेगा या बिगड़ेगा, परंतु हमारी जो आशा होती है, हमारी जो रिसर्च को की जो दिमाग तर्क होता है, वो यही होता है कि वो जो काम हम बना के मानेंगे। रिसर्च इसलिए किया जाता है, ठीक है, पॉजिटिव माइंड होकर उसको किया जाता है। ट्रेबर्स के अनुसार शैक्षिक अनुसंधान वह प्रक्रिया है जो शैक्षिक परिस्थितियों में एक व्यवहार संबंधी विज्ञान के विकास व की ओर अग्रसर होती है। रोमेल जे फ्रांसिस का मानना है कि अनुसंधान नवीन सूचनाओं या संबंधों की खोज हेतु सावधानी पूर्वक किया गया शोध, ठीक है, जांच पड़ताल है, जो शोध व जांच पड़ताल है जो विद्यमान ज्ञान में अभिवृद्धि करती है तथा उसे सत्यापित करती है। वेबस्टर कहते हैं, वेबस्टर के अंतर्राष्ट्रीय शब्दकोश के अनुसार अनुसंधान केवल सत्य के लिए खोज मात्र नहीं है, अपितु वह दीर्घकालीन सघन और सादृश्य संसाधन है। ठीक है, उपरोक्त परिभाषाओं के आधार पर यह निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि अनुसंधान वह क्रमबद्ध वैज्ञानिक प्रक्रिया है जिसमें वैज्ञानिक उपकरणों के प्रयोग द्वारा वर्तमान ज्ञान का परिमार्जन, विकास, ठीक है, उसका विकास तथा किसी नए तथ्य की खोज द्वारा ज्ञान कोश में वृद्धि की जाती है। अंग्रेजी में अनुसंधान को रिसर्च कहते हैं, जो दो प्रकार से होते हैं। ठीक है, रिसर्च का होता है री प्लस सर्च, री माने दोबारा, सर्च माने खोज। ठीक है, यानी कि दोबारा सर्च करना। ठीक है, तो री का अंग्रेजी में अर्थ होता है फिर से, यानी बार बार, सर्च का अर्थ है खोजना। अंग्रेजी का यह रिसर्च शोध की प्रक्रिया को प्रस्तुत करता है कि शोधकर्ता किसी तथ्य को बार बार देखता है, जिससे वह उसके संबंध में प्रदत्तों को एकत्रित कर, प्रदत्त माने आंकड़ों, ठीक है, प्रदत्त माने होता है आंकड़ा, तो आंकड़ों को एकत्रित करता है और उसके आधार पर निष्कर्ष निकालता है। शोध कार्य द्वारा चरों का यह सह संबंध ज्ञात किया जाता है। ठीक है, प्रयोगशाला शोध से कारण प्रभाव सह संबंध अथवा तथा सर्वेक्षण शोध द्वारा शोध कार्य द्वारा सामान्य सह संबंध ज्ञात किया जाता है।
दोस्तों कॉन्सेंट्रेट होके सुनना, ठीक है आप, क्योंकि इसकी जो लैंग्वेज मैंने बताया आपको, इसकी लैंग्वेज थोड़ी हार्ड होती है, ठीक है, इसलिए थोड़ा कॉन्सेंट्रेट होकर समझना, फ्री माइंड होकर समझना। विकासात्मक शोध कार्य में चरों की प्रभावशीलता का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। ऐतिहासिक शोध कार्य में नवीन तत्वों की खोज की जाती है। ये तो कुछ मोटा मोटा था। अब देखते हैं अनुसंधान या रिसर्च की विशेषताएं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रिसर्च, ठीक है। अनुसंधान की क्या विशेषताएं होती हैं, तो पिछले अनुच्छेद में तो सबसे पहला देखते हैं अनुसंधान की प्रक्रिया वैज्ञानिक यानी कि साइंटिफिक, वस्तुनिष्ठ, ऑब्जेक्ट, व्यवस्थित, सिस्टमेटिक और सुनियोजित होती है, ठीक है। दूसरी जो विशेषता है, इस प्रक्रिया से नवीन ज्ञान की वृद्धि एवं विकास किया जाता है, ठीक है। तीसरी विशेषता, इस कार्य में गुणात्मक तथा परिणाम इस कार्य में गुणात्मक तथा परिमाणात्मक प्रदत्तों की व्यवस्था की जाती है तथा और उनका विश्लेषण करके निष्कर्ष निकाले जाते हैं। चौथा है, शोध कार्य का आलेख तथा शोध प्रबंध सावधानी पूर्वक तैयार किया जाता है। पांचवी, प्रत्येक शोध कार्य की अपनी विधि व प्रविधियां होती हैं जो शोध के उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायक होती हैं। छठी, इस प्रक्रिया में प्रदत्तों के आधार पर परिकल्पनाओं की पुष्टि की जाती है। परिकल्पना का इंग्लिश वर्ड होता है हाइपोथीसिस, ठीक है। प्रत्येक शोध कार्य, शोध कार्य से निष्कर्ष निकालकर उसका सामान्यीकरण यानी जर्नलाइजेशन किया जाता है। इसमें व्यक्तिगत पक्षों, भावनाओं तथा विचारों को महत्व नहीं दिया जाता है। यानी कि जो विशेषता होती है, जो अनुसंधान होता है, अच्छा अनुसंधान वो व्यक्तिनिष्ठ नहीं हो, ठीक है, यानी कि अपने लिए नहीं किया गया, वो समाज के लिए गया हो या पूरे विश्व के लिए किया गया हो, ठीक है, किसी के भले के लिए किया गया हो। अनुसंधान कार्य सैद्धांतिक तथा व्यवहारिक दो प्रकार के हो सकते हैं, ठीक है। यह प्रक्रिया कई चरणों में संपन्न की जाती है। दोस्तों ये थी इनकी विशेषता, क्योंकि जो पेपर फर्स्ट का जो पेपर होता है वो अनुसंधान के पांच क्वेश्चन आते हैं, उसमें विशेषता भी कई बार पूछी जा चुकी है, ठीक है। तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों लाइक ज़रूर करना, ठीक है। अब देखते हैं अनुसंधान के प्रकार।
टाइप ऑफ रिसर्च, किसी समस्या के समाधान प्राप्त करने के दो मुख्य कारण होते हैं। दोस्तों, कोई हमें समस्या या कोई पीएचडी का टॉपिक है, ठीक है, ज़्यादातर जो है यह जो पीएचडी या जो, जो पढ़ाने के तरीके हैं, ठीक है, और जो रिसर्च होता है तो उनसे ही संबंधित है, ठीक है। तो किसी समस्या के समाधान प्राप्त करने के दो मुख्य कारण होते हैं। नंबर एक, बौद्धिक इंटेलेक्चुअल या व्यवहारिक, ठीक है, ये दो है, दो कारण होते हैं किसी समस्या के समाधान प्राप्त करने के लिए। इसी के आधार पर समस्त अनुसंधानों को दो वर्गों में विभक्त किया जाता है। सबसे पहला मूलभूत यानी कि फंडामेंटल और दूसरा होता है व्यवहारिक यानी कि अप्लाइड अनुसंधान, ठीक है। तो मुख्य रूप से जो दो भागों में विभाजित किया जाता है, मूलभूत अनुसंधान और व्यवहारिक अनुसंधान। अब देखते हैं कि मूलभूत अनुसंधान क्या होता है। इसका मूल उद्देश्य नई प्ररचनाओं का निर्माण करना है। इस प्रकार के अनुसंधान के निष्कर्ष से, ठीक है, इस प्रकार के अनुसंधान के निष्कर्ष से विशेष वैज्ञानिक नियमों का प्रतिपादन होता है। इस प्रकार के अनुसंधान का मुख्य कारण तथ्यों का एकत्रीकरण है, यानी कि जो तथ्य होते हैं उनका एकत्र करना होता है। मूलभूत अनुसंधान हमारे ज्ञान की वृद्धि करता है, ठीक है। यह व्यवहारिक अनुसंधान के लिए आधारभूत तथ्यों की खोज तथा एकत्रीकरण करता है। जो व्यवहारिक खोज होता है, अनुसंधान होती है, उसके लिए यह तथ्यों की खोज तथा एकत्रीकरण करता है। अब देखते हैं व्यवहारिक अनुसंधान, ठीक है दोस्तों। व्यवहारिक अनुसंधान, इसके तहत ऐसे अनुसंधान आते हैं जिनके द्वारा किसी समस्या विशेष का समाधान आवश्यक हो। तथ्यों द्वारा यदि अनुसंधानकर्ता किसी क्रियात्मक समस्या का समाधान करे तो ये अनुसंधान व्यवहारिक अनुसंधान की श्रेणी में आता है, ठीक है। यद्यपि अनुसंधानों का इस प्रकार वर्गीकरण किया गया है, तथापि मूलभूत अनुसंधान और व्यवहारिक अनुसंधान को अलग करना एक कठिन कार्य है, क्योंकि जो मूलभूत अनुसंधान होता है वो पहले होता है, उसके बाद में व्यवहारिक अनुसंधान किया जाता है, क्योंकि जो मूलभूत अनुसंधान है यह इसके लिए एक डाटा एकत्र करता है। मूलभूत अनुसंधानों से प्राप्त तथ्यों की पुष्टि व्यवहारिक अनुसंधान से की जाती है, यानी कि इन दोनों में घनिष्ठ संबंध होता है। व्यवहारिक अनुसंधानों में इन तथ्यों व निष्कर्षों का अनुप्रयोग होता है।
<coughs> सॉरी, सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में क्रियात्मक समस्याओं पर किए गए अनुसंधान नए सिद्धांतों व नियमों को बनाने में सहायक होते हैं। ठीक है, जो सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में क्रियात्मक समस्याओं पर किए गए अनुसंधान नए नियमों व सिद्धांतों को बनाने में सहायक होते हैं। सामाजिक विज्ञानों के अंतर्गत किए जाने वाले अनुसंधान कार्य को निम्न श्रेणियों में विभाजित किया जाता है, जैसे कि प्रयोगशाला प्रयोग, क्षेत्र माने फील्ड एक्सपेरिमेंट, क्षेत्र अध्ययन और सर्वेक्षण अनुसंधान। ये जो है अनुसंधान कार्य को श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। ये सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, अब देखते हैं अनुसंधान के सोपान या स्टेप्स ऑफ रिसर्च, यानी कि जो अनुसंधान होता है वो किन किन चरणों में पूरा होता है। अनुसंधान एक क्रमबद्ध वैज्ञानिक प्रक्रिया है। अनुसंधान प्रक्रिया को विशिष्ट ढंग से क्रमबद्ध किया जाता है। यह प्रक्रिया जो होती है कई क्रियाओं के मिलने से पूरी होती है जो परस्पर जुड़ी रहती है। ठीक है, तो आप देखते हैं स्टेप्स ऑफ जो मेन चीज़ है दोस्तों, इस पर फोकस आप करोगे। ठीक है, सामान्यतः अनुसंधान की प्रक्रिया में छह चरण होते हैं। ठीक है, सबसे पहला दोस्तों इस पे आप फोकस करना कि आप पीएचडी कर रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए ये फोकस जो पेपर फर्स्ट है उसके लिए फोकस ये रहती है। पूरा जो पेपर फर्स्ट है पीएचडी और जो थीसिस होती है उसके चारों तरफ ये घूमती है। ठीक है, और कहीं मत ले जाना इसको। तो सामान्यतः अनुसंधान की प्रक्रिया में छह चरण होते हैं, यानी कि पहला चरण जो होता है समस्या का चयन। ठीक है, आप पीएचडी करना चाहते हैं और आपको कोई टॉपिक दिया जाएगा, यानी कि क्लास नहीं चलती है पीएचडी में, उसमें आप किसी टॉपिक पर थीसिस लिखेंगे। ठीक है, उस पर अपना जो है प्रेजेंटेशन देंगे। ठीक है, कोई बुक आपको लिखवाई जाएगी किसी टॉपिक पर, उसमें आपको रिसर्च करना पड़ेगा। ठीक है, तो सब, सबसे पहले जो टॉपिक चयन का होता है वो टॉपिक का चयन, यानी कि समस्या का चयन, यानी कि टॉपिक का चयन। समस्या क्या है उसी के अकॉर्डिंग जो है वो जो हम थीसिस जो पीएचडी का टॉपिक होता है वो चूज करते हैं, यानी कि समस्या का चयन। ठीक है, उसके बाद में परिकल्पना का प्रतिपादन। ठीक है, उसके बाद में हम उसको जो हाइपोथेसिस है उसका निर्माण करते हैं। ठीक है, प्रतिपादन करते हैं। उसके बाद में शोध की रूपरेखा। ठीक है, शोध की रूपरेखा बनाते हैं कि अब हमारा काम जो है क्या हो गया। ठीक है, और हमको इनको कैसे कैसे करना है। अब उसके बाद में आंकड़ों या डाटों का संकलन करते हैं।
यानी कि हमने सब कुछ कर दिया, ठीक है, कितना आ, हमको समस्या का जो पीएचडी का जो टॉपिक है वो ले लिया, ठीक है, उसके बारे में सब कुछ हमने इकट्ठा कर लिया, ठीक है, रूपरेखा बना ली। अब हमने क्या किया, इससे संबंधित जितना भी डाटा है, ठीक है, आप किसी लाइब्रेरी में जाओगे, कहीं भी जाओगे, ठीक है, आपने उसके संबंधित बहुत सारा डाटा इकट्ठा कर लिया, ठीक है। उसके बाद अब क्या करोगे, जो डाटा है वो आपके काम का है या नहीं है, इसको डिवाइड आप करोगे, ठीक है। आपको कौन सा डाटा किस चैप्टर में लगाना है, ठीक है, कौन सा डाटा आपके काम का है, कौन सा डाटा आपके काम का नहीं है। जो काम का होगा वो आपको एक रजिस्टर में रखोगे, चैप्टर वाइज चैप्टर आपको लगाना है, ठीक है। और उसके बाद में डाटा जो प्रदत्तों का विश्लेषण, ठीक है, विश्लेषण करना है कि आपको इसको कैसे प्रयोग करना है। उसके बाद में जो लास्ट टॉपिक होता है दोस्तों, सामान्यीकरण, ठीक है, सामान्यीकरण जरूरी है, जनरलाइजेशन बोलते हैं इंग्लिश में इसको, तथा निष्कर्षों का प्रतिपादन, प्रेजेंटेशन होती है। उसके बाद में निष्कर्ष जो होता है वो हमारा फाइनल होता है, ठीक है। तो दोस्तों ये छह चरण होते हैं अपनी थीसिस और जो अनुसंधान पूरा करने की, ठीक है। तो यही जो ये जो लैंग्वेज है दोस्तों, यही लैंग्वेज पेपर में आती है, इसलिए बोल रहा था मैं आपको कि जो इस पेपर फर्स्ट की लैंग्वेज है वो थोड़ी हार्ड है, ठीक है। तो इसको आप ऐसे ही समझने की कोशिश करना। अब देखते हैं, अब इनके बारे में थोड़ा डिटेल पढ़ते हैं कि जो अनुसंधान प्रक्रिया के पहले चरण में समस्या का चयन किया जाता है, समस्या की परिभाषा और सीमा को परिभाषित किया जाता है ताकि उसे व्यवहारिक रूप दिया जा सके, ठीक है। दूसरे चरण में इस समस्या के सभी संभावित समाधानों के लिए परिकल्पना की जाती है। इसके लिए कथन दिए जाते हैं, इन्हें परिकल्पना कहते हैं। इन्हीं परिकल्पनाओं से समस्या का समाधान होता है। तीसरे चरण में परिकल्पनाओं की पुष्टि के लिए रूपरेखा तैयार की जाती है। इससे शोध विधि तथा प्रवृत्तियों के बारे में निर्णय लिया जाता है। चौथे चरण में परिकल्पना से संबंधित प्रदत्तों, आंकड़ों या डाटा का विभिन्न तरीकों से संकलन किया जाता है, ठीक है। और पांचवें चरण में प्रदत्तों को सार्थक बनाने के लिए सांख्यिकीय प्रविधियों को प्रयुक्त किया जाता है। आंकड़ों तथा तथ्यों के विश्लेषण से परिकल-, परिकल्पनाओं की पुष्टि की जाती है, उनके आधार पर निर्णय लिया जाता है। प्रदत्तों के विश्लेषणों के परिणाम स्वरूप परिमाण, परिणाम की व्याख्या की जाती है। जो डाटा होता है हमारा, उसके विश्लेषण के परिणाम की व्याख्या हम की जाती है। ठीक है, छठे चरण में प्रदत्तों के विश्लेषण और परिणामों के आधार पर निष्कर्षों का प्रतिपादन किया जाता है। छठे चरण में क्या होता है, निष्कर्ष निकालते हैं कि हमारा जो टॉपिक है उससे संबंधित निष्कर्ष इसका क्या हुआ, समाज के लिए क्या होगा, इसके लिए भविष्य में क्या होगा। बार-बार निष्कर्षों के पुनरावृत्ति होने पर, ठीक है, वे सामान्य नियम या सिद्धांत बन जाते हैं जो नए ज्ञान की वृद्धि करते हैं और जिनके द्वारा क्रियाओं में सुधार और विकास लाया जाता है। सभी प्रकार के अनुसंधान कार्यों में इन्हीं सोपानों का अनुसरण किया जाता है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज ONLINE CLASS फर्स्ट। आपको शायद अटपटी लगी होगी, परंतु दोस्तों उसकी लैंग्वेज कुछ हार्ड है, इसलिए आप समझने की कोशिश करना। ठीक है, जैसे जैसे आप, आ, आप हमारी ONLINE CLASS को देखोगे धीरे धीरे आपको समझ में आने लगेगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। दोस्तों कमेंट में आप अपने सुझाव दे सकते हैं, वीडियो आपको कैसी लगी वो लिख सकते हैं। अगर आपको कुछ सुझाव आइडिया देना हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप दोस्तों हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में आप इसकी पीडीएफ ले सकते हैं, मैंने जो ग्रुप का लिंक है मैंने दे दिया है। ठीक है, अगर बच्चे आप कोई भी हमारे कई ग्रुप हैं जैसे UGC NET English, UGC NET history, political science, ये तीन ग्रुप बना रखे हैं हमने। तो आप एज इनके स्टूडेंट हैं तो आप, आ, उन ग्रुप में शामिल हो सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और हमारे चैनल JB STUDY POINT को जरूर सब्सक्राइब कर देना और उसके पास में जो बेल आइकन उसको प्रेस कर देना, जिससे कि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।